हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का ये तीसरा वीडियो है, जिसमें आज हम लोग पढ़ने वाले हैं prerit vidhut vahak bal क्या होता है, विद्युत वाहक बल क्या होता है, vidhutchumbakiypreran क्या होता है, परिनालिका क्या होता है। तो इस सभी के बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपको पूरा अच्छे से समझ में आएगा और डिफिनीशन आपको एक एक यहीं पे याद हो जाएगा, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि इससे पहले वीडियो लेक्चर में हमने दो वीडियो जो बनाए हैं उसमें हमने बहुत कुछ पढ़ लिया है। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम, ऑर्स्टेड का नियम, बाएं हाथ दाएं हाथ का नियम, ठीक है, पीएच का नियम, दक्षिणावर्ती पीएच का नियम, vidhutchumbakiypreran क्या होता है, सॉरी विद्युत चुंबकीय प्रेरण तो अभी पढ़ना है हमें, विद्युत क्षेत्र क्या होता है, चुंबकत्व क्या होता है, जो चुंबक के गुण, ये सभी के बारे में हम लोग डिस्कस किए हैं। तो आप जाकर डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप जाकर इससे पहले वीडियो लेक्चर का वो दो जो part 2 है उसे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए आज हम लोग चालू करते हैं अपना जो विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का यह तीसरा वीडियो है, जिसमें हम देखेंगे आज सबसे पहले कि प्रेरित विद्युत, विद्युत वाहक बल क्या होता है, ठीक है, विद्युत वाहक बल, ठीक है। तो विद्युत वाहक बल होता क्या है, ठीक है। सबसे पहले तो बात ये आती है कि विद्युत वाहक बल होता क्या है, तो हम जानते हैं फॉर्मूला विद्युत वाहक बल का कि E equal to W by Q, ठीक है। ये विद्युत वाहक बल का फॉर्मूला है, ठीक है, याद रखेंगे। विद्युत वाहक बल है ई और W क्या है, कार्य है, और ये क्या है, Q आवेश है, ठीक है। ये क्या है, विद्युत वाहक बल है, ये क्या है, कार्य है, और ये क्या है, आवेश है, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, देखिए यहाँ से ही हम paribhasha इसका करेंगे। अगर हम मान लेते हैं Q equal to one coulomb, ठीक है, वन कूलाम मतलब इकाई मान लेते हैं, ठीक है, इकाई, यदि आवेश को हम इकाई ले लेते हैं तो जो विद्युत वाहक बल E होगा वो W के बराबर होगा, मतलब जो विद्युत वाहक बल होगा वो कार्य के बराबर होगा। कब, जब हम जो आवेश होता है उसे हम इकाई मान ले तो, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, इसके डेफिनेशन ऐसे ही कहेंगे कि किसी चालक में एक इकाई इकाई आवेश प्रवाहित करने पर किया गया कार्य ही क्या कहलाता है, विद्युत वाहक बल कहलाता है, ठीक है। देखिए एक बार और सुनिए, हम क्या कहेंगे कि कि कहेंगे क्या, इकाई आवेश को किसी चालक में प्रवाहित करने पर किया गया कार्य विद्युत वाहक बल कहलाता है, ठीक है। एक बार और सुनिए, देखिए क्या कहा जा रहा है, इकाई आवेश को किसी चालक में, कोई भी चालक है उसमें इकाई आवेश को प्रवाहित करेंगे तो जो कार्य होगा उसे ही हम क्या कहेंगे, विद्युत वाहक बल हम कहेंगे। क्योंकि जब हम कोई भी आवेश को हम प्रवाहित करेंगे तो कार्य करना पड़ेगा ना, जब आवेश जाएगा किसी चालक में तो कार्य करना पड़ेगा, जाहिर सी बात है, हम चल रहे हैं तो कार्य कर रहे हैं ना, ठीक है। तो वही जब एक स्थान से दूसरे स्थान तक आवेश जाएगा किसी चालक में तो क्या होगा, कार्य करना पड़ेगा, वही क्या होगा, विद्युत वाहक बल होगा। तो हम क्या कहेंगे, इकाई आवेश पर या इकाई या एकांक आवेश को किसी चालक में प्रवाहित करने पर, हम जानते हैं इकाई कहिए या एकांक भी कह सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, इकाई कहिए या एकांक, तो एकांक आवेश को किसी चालक में प्रवाहित करने पर उत, प्रवाहित करने पर किया गया कार्य ही विद्युत वाहक बल कहलाता है, ठीक है। तो चलिए मैं इसको डिफिनेशन लिख दे रहा हूँ, यहाँ से कहेंगे एकांक आवेश को किसी चालक में प्रवाहित करने पर किया गया कार्य विद्युत वाहक बल कहलाता है। ठीक है, तो ये आपका डिफिनेशन हो गया। क्या कहा जा रहा है, विद्युत वाहक बल एकांक आवेश को किसी चालक में प्रवाहित करने पर किया गया जो कार्य होता है उसे हम क्या कहते हैं, विद्युत वाहक बल कहते हैं। मतलब एकांक आवेश को किसी चालक में प्रवाहित करेंगे तो जो कार्य होगा उसे हम विद्युत वाहक बल कहेंगे। मतलब Q equal to one coulomb ले लेते हैं तो जो विद्युत वाहक बल होगा वो कार्य के बराबर होगा। ठीक है, तो ये आपको पहले विद्युत वाहक बल अभी पूछ दिया जाए कि विद्युत वाहक बल किसे कहते हैं और इसका सूत्र लिखिए, तो आप क्या लिखेंगे, विद्युत वाहक बल लिखेंगे कि अगर विद्युत वाहक बल का डिफिनीशन लिखेंगे, उसके बाद ये सूत्र लिखेंगे। ठीक है, और अगर आपसे केवल पूछ दिया जाए विद्युत वाहक बल किसे कहते हैं, तब भी आपको ये सूत्र फॉर्मूला लिखना है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों ये हो गया। अब हम देखेंगे कि प्रेरित विद्युत वाहक बल होता क्या है। ठीक है, प्रेरित विद्युत वाहक बल किसे कहते हैं। ठीक है, तो इसको मैं मिटका दे रहा हूँ, उसके बाद बताता हूँ प्रेरित विद्युत वाहक बल। ठीक है, जब ये पार्ट हम इसलिए बना रहे हैं ये वीडियो क्योंकि ये थोड़ा बेसिक इन्फॉर्मेशन है, आपको अगर जान लेंगे तो आपको जब dayanomo पढ़ेंगे, जो janitra होता है मतलब जनरेटर जो होता है, उसको हम अगले वीडियो में पढ़ने वाले हैं, तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो ये वीडियो बहुत ही अच्छे से देख लीजिए, उसके बाद अगले वीडियो का लिंक इस वीडियो में भी दे दिया जाएगा। ठीक है, वीडियो के नीचे, तो जब भी आप देखें तो इसके अगले वाले वीडियो को भी इसके बाद जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो हम देखेंगे कि दूसरे नंबर में प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक है, कि प्रेरित विद्युत वाहक बल होता क्या है, ठीक है। तो हम देखने वाले हैं प्रेरित विद्युत वाहक बल। तो इसे हम एक फिगर के माध्यम से समझते हैं, उसके बाद आपको बताएंगे। मान लेते हैं ये एक प्रकार का, मान लेते हैं ये क्या है, एक प्रकार का कुंडली है, ठीक है। ये एक प्रकार का क्या है, कुंडली है। कुंडली में हमने यहाँ पे कुंजी लगा दिया और इसमें हमने बैटरी लगा दिया और ये हो गया, ठीक है। ये क्या है, कुंडली है, ठीक है, नाम याद रखेंगे। ये क्या है, बैटरी है, ठीक है। और इसमें हमने क्या किया, और इसके पास में, कुंडली के पास में एक हम क्या ले लेते हैं, एक प्रकार का चुंबक ले लेते हैं। चुंबक जो इसका ये एन ध्रुव है और ये एस, नॉर्थ साउथ ये ध्रुव है, ठीक है। ये चुंबक है, याद रखेंगे ये क्या है, चुंबक, ठीक है। यहीं से डिफिनीशन बोलना है, इसलिए मैं आपको फिगर से बता रहा हूँ, ठीक है। ये एक प्रकार की कुंडली है और ये चुंबक है, ठीक है। जब कुंडली को और चुंबक को जब तेजी से कुंडली के पास चुंबक को ले आया जाता है, मतलब चुंबक को कुंडली के पास तेजी से ले जाया जाता है, तो इसे ही हम क्या कहते हैं, आपेक्षीय गति कहते हैं, आपेक्षीय गति, ठीक है, याद रखेंगे आपेक्षीय गति मतलब चुंबक को हम गति कराते हुए कुंडली के पास तेजी से ले आएंगे तो उसे हम आपेक्षीय गति कहेंगे डिफिनीशन में। तो हम क्या कहेंगे, देखिए जब किसी चुंबक को कुंडली के पास ले आते हैं ना, तो याद रखेंगे, इसको थोड़ा सा हटा देना, ठीक है। जब हम किसी कुंडली को चुंबक, जब किसी कुंडली के पास चुंबक को ले आया जाता है तो याद रखेंगे जो चुंबक होता है इसके फ्लक्सों की संख्या में क्या होता है, इसके फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है। मतलब चुंबक जो है इसके चुंबक के फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, चुंबक के फ्लक्सों की संख्या में क्या होता है, परिवर्तन होता है, याद रखेंगे। मतलब जब किसी कुंडली के पास किसी चुंबक को ले आया जाता है, मतलब आपेक्षीय गति, कुंडली और चुंबक के चुंबक के बीच या मध्य आपेक्षीय गति कराया जाता है, तो चुंबक के फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। तो आप कहेंगे ये फ्लक्सों की संख्या क्या है, फ्लक्स है क्या, तो याद रखेंगे इसे हमने पहले वीडियो लेक्चर में हमने पढ़ लिया कि फ्लक्स क्या होते हैं, फिर भी मैं बता दूं, मतलब जो चुंबक है, चुंबक से जो विद्युत चुंबकीय बल रेखाएं जो निकल रही है ना, वो पृष्ठ पर लंबवत होंगी। मान लीजिए ये, मान लीजिए ये चुंबक है, ठीक है, तो चुंबक से ये जो रेखा रेखाएं ऐसे निकल रही हैं, ठीक है, तो ये क्या है, ये जो ये चुंबक के पृष्ठ है, ये चुंबक का पृष्ठ है, तो चुंबक के पृष्ठ पर ये क्या होंगी, लंबवत होंगी, जो 90 डिग्री बनाएंगी, ठीक है।
ये 90 डिग्री बना रही हैं, तो ये सभी क्या है, लंबवत है। तो इसी को, इसी जो बल रेखाएं निकल रही हैं, इसी संख्या को, इसी को हम फ्लक्स कहते हैं, जो क्या बनती है, अपने पृष्ठ पर लंबवत होती है। तो यही कहा जा रहा है, जब किसी कुंडली को कुंडली तथा चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है, मतलब कुंड जो चुंबक है इसे तेजी से पास ले आया जाता है, तो हम क्या कहेंगे, आपेक्षीय गति। तो हम क्या डिफिनीशन यही से कहेंगे क्या कि किसी कुंडली को कुंडली और चुंबक के मध्य आपेक्षीय गति कराया जाता है तो चुंबक के फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है। चुंबक जो फ्लक्स है इसकी संख्या में परिवर्तन होता है, जिसे हम प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। तो आप ऐसे ट्रिक से याद करेंगे, पहले नंबर में ये बोलेंगे, दूसरे में ये, तीसरे में ये और चौथा में ये, ठीक है, और पांचवा में सीधा ये बोल देना है। कैसे, जब किसी कुंडली को, सॉरी ऐसे कहेंगे, किसी कुंडली और चुंबक के मध्य, ठीक है, मतलब किसी कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो चुंबक के फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसे हम प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। एक बार और सुनिए, क्योंकि मैं बार बार इसलिए आपको बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं चाहता हूँ आपको 90% यहीं पे क्लियर हो जाए, ठीक है, 90% यहीं पे आपको क्लियर हो जाए, इसलिए मैं आपको बार बार बताता हूँ, हर वीडियो में बताता हूँ, हर वीडियो में बार बार बताता हूँ, क्योंकि 90% आपका क्लियर हो जाए, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, कुंडली, किसी कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो चुंबक के फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसे हम प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं, ठीक है। तो आपको सिंपल से क्या करना है, इसको फिगर को बना लेना है और ये इस, इस ट्रिक को नाम मतलब याद रखना है, सभी को नाम को याद रखेंगे, ठीक है। और पेपर में अगर आ गया कि प्रेरित विद्युत वाहक बल किसे कहते हैं, तो आपको लिखने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आप फिगर याद रखेंगे तो ये सभी लिख देंगे तो और अच्छे से आपको मार्क्स मिलेगा, ठीक है। और यहीं से आपका डिफिनेशन भी क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए पहले मैं इसको मिटका देता हूँ, उसके बाद मैं उसे लिख देता हूँ, ठीक है। डिफिनेशन हम यही लिखेंगे कि किसी कुंडली, ठीक है, किसी कुंडली तथा चुंबक के मध्य, मध्य माने बीच, आपेक्षीय गति कराया जाता है तो आपेक्षीय गति मतलब तेजी से चुंबक को क्या किया जाता है, कुंडली के पास ले आया जाता है, तो क्या होता है, चुंबकीय फ्लक्सों की संख्या में क्या होता है, संख्या में परिवर्तन होता है, संख्या में परिवर्तन होता है, जिसे, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं, ठीक है। तो ये आपका डिफिनेशन हो गया। आपको फिगर के वाइज से आपको बताया गया था कि पहले नंबर में कुंडली बोलना है, तो जब किसी कुंडली और चुंबक के मध्य आपेक्षीय गति कराया जाता है तो चुंबकीय फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, जिसे हम प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं, ठीक है। मेरा एक ही सिद्धांत है, मैं आपको चाहता हूँ कि आपको यहीं पर नब्बे परसेंट क्लियर हो जाए और कोई भी डिफिनेशन आपको समझ में नहीं आया ना तो उस डिफिनेशन का नाम लिखिए। जैसे आपको विद्युत वाहक बल समझ में नहीं आ रहा है तो आप लिखिए विद्युत वाहक बल और हमारे चैनल का नाम लिखिए, आपको वो वीडियो मिल जाएगा। वहाँ से आप जाकर अच्छे से परिभाषा को सूत्र वाइज जो, जो क्या होता है फॉर्मूला होता है उसके बेस्ड पर अगर होगा तो उस पर समझाया जाएगा, मतलब आपको समझा कर ही डिफिनेशन को लिखवाया जाएगा और आपको हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक है। तो इसके आधार पर ही हम पढ़ेंगे vidhutchumbakiypreran, ठीक है। तो इसको आप समझ लिए हैं, ठीक है। मतलब ये जानिए, जब किसी कुंडली और चुंबक के मध्य आपेक्षिक गति कराया जाता है ना, तो फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है। ये फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है जिसके कारण ही विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। इस बात को याद रखेंगे, जिसके कारण विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, ठीक है। तो अब हम देखेंगे, अब हम देखेंगे प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक है। सॉरी, प्रेरित विद्युत वाहक बल तो देख लिए। अब तीसरे नंबर में देखेंगे vidhutchumbakiypreran, ठीक है। vidhutchumbakiypreran क्या होता है इसके बारे में हम देखेंगे। तो देखिए, विद्युत चुंबकीय अगर prerit vidhut vahak bal समझ गए हैं तो vidhutchumbakiypreran आपको समझना बहुत ही इजी है, ठीक है। वही सब है, ठीक है। मान लेते हैं, आपको समझाते हैं। सबसे पहले मान लेते हैं ये क्या है, ये एक प्रकार की कुंडली है और इसमें हमने क्या लिया, इसमें बैटरी लगा दिया, ठीक है। और ये क्या है, कुंजी है, ठीक है। ये क्या है, कुंडली है, सॉरी यहाँ पे मत लिखिए, अभी काम है इधर। ये क्या है, कुंडली है, ये बैटरी है, ये कुंजी है, ठीक है। और इसके पास ही हमने क्या किया, इसके पास हमने एक चुंबक लगा दिया, ठीक है। ऐसे नॉर्थ साउथ है इसका ध्रुव, ये क्या है, चुंबक है, ठीक है। तो हम क्या कहेंगे, देखिए जब किसी कुंडली के पास चुंबक को ले आया जाता है, मतलब कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है, तो याद रखेंगे इस कुंडली में, कुंडली में याद रखेंगे, कुंडली में, कुंडली जो, जो ये कुंडली है इसमें कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है। ठीक है, जब हम किसी कुंडली तथा चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराएंगे, याद रखेंगे आपेक्षीय गति, ठीक है, इस बात को याद रखेंगे। जब किसी कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराएंगे, मतलब चुंबक को कुंडली के पास तेजी से ले जाएंगे, तो उसमें क्या होगा, कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, जिसे हम क्या कहते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। ठीक है, सॉरी, ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा। टोटल बात यही है, बस इसको जब ले जाया जाएगा तो प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा। और हमने अभी इससे पहले हमने देखा है कि प्रेरित विद्युत वाहक बल कब उत्पन्न होता है, जब इसकी संख्या, जब इस चुंबक के फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होता है, तभी तो चुंबक के प्रेरित विद्युत वाहक बल हम कहते हैं। जब फ्लक्सों की संख्या में परिवर्तन होगा तो उसे हम प्रेरित विद्युत वाहक बल कहते हैं। और जब प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा तभी क्या होगा, उसी को विद्युत चुंबकीय प्रेरण भी कहते हैं। तो ये दोनों एक से जुड़े हुए हैं। तो हम क्या कहेंगे, एक बार और बता रहे हैं, जब किसी कुंडली और चुंबक के बीच आपेक्षीय गति कराया जाता है तो प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसे हम विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। ठीक है, तो चलिए अब इसको हम डेफिनेशन लिखवा देते हैं। ठीक है, इस फिगर को आपको बना लेना है, फिगर बनाए रहेंगे तो आपको समझने में भी आसानी हो गया। दूसरी बात, कभी भी डिफिनेशन अगर भूल जाए तो इस फिगर के माध्यम से आप डिफिनेशन याद कर सकते हैं। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, किसी कुंडली तथा चुंबक के मध्य, ठीक है, जब किसी कुंडली और चुंबक के मध्य क्या किया जाता है, आपेक्षीय आपेक्षीय गति कराया जाता है तो तो क्या होता है, तो प्रेरित प्रेरित विद्युत वाहक बल उत्पन्न होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम विद्युत चुंबकीय प्रेरण कहते हैं। ठीक है, तो ये आप डिफिनीशन याद रखेंगे। ये आगे आपको 10 में भी पढ़ रहे होंगे शायद 10th में, ठीक है, 10th के लिए ये वीडियो है, परंतु अगर 12th में भी जाएंगे तो यही यही सेम टू सेम डिफिनीशन यही है और टोटल इसी को विस्तार में हम करके पढ़ना है। ठीक है, तो आपको ये याद रखना है। ठीक है, क्योंकि अगर आपको अगले क्लास में पढ़ना है अच्छे से और समझ में आना चाहिए आपको अगले क्लास में, तो इसको बात को याद रखेंगे। और ये बहुत अच्छे से आपको समझाया जा रहा है, बार बार आपको इसलिए डिफिनीशन भी बताया जा रहा है और आपको लिखवाया भी जा रहा है। ठीक है, मैं नोट्स प्रोवाइड नहीं कराता इसलिए मैं आपको बोर्ड पर ही लिखवा देता हूँ। ठीक है, दूसरी बात, अगर आप 10th के स्टूडेंट होंगे और अगर आप फिजिक्स अच्छे से पढ़ना मतलब चाहते होंगे तो बस केवल 20 वीडियो है फिजिक्स का, ठीक है, टोटल 20 वीडियो होगा, ठीक है। अभी लगभग चौदह पंद्रह वीडियो अपलोड हो गया है और कुछ बचा नहीं है, पूरा फिजिक्स खत्म होने वाला है, ठीक है। मतलब और पाँच छः वीडियो होगा, ठीक है। वो वीडियो समाप्त होने के बाद पूरा फिजिक्स मतलब 20 या 21 वीडियो है, उस वीडियो को अगर आप देख लेते हैं एक एक करके एक दिन में एक वीडियो, तो 20 दिन में आप पूरे फिजिक्स को, class 10th के पूरे फिजिक्स को ख़त्म कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा सबसे नीचे प्लेलिस्ट बनाकर, ठीक है, तो वहाँ से आप जाकर पूरे एक एक करके प्रकाश, ठीक है, अपवर्तन परावर्तन ऐसे करके सभी विद्युत विद्युत सब देख सकते हैं, ठीक है। तो आज ये हो गया। अब इसमें सबसे इम्पोर्टेंट है एक होता है परिनालिका, ठीक है। जो परिनालिका होता है वो क्या होता है, ठीक है, तो इसके बारे में हम देखेंगे कि परिनालिका क्या होता है। तो इसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अब हम देखेंगे परिनालिका, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी तो class 10th के लिए परिनालिका बहुत ही छोटी सी परिनालिका के बाद हम समझेंगे डिफिनीशन, ठीक है। परंतु अगर 12 में जब आप 12th में जाएंगे तो आपको बहुत से विस्तार में आपको पढ़ना है, ठीक है। तो ये हो गया आपका परिनालिका, क्योंकि अभी मैं class 12th में हूँ, ठीक है, तो अभी मैं class 12th में हूँ तो मैं स्वयं जानता हूँ कि जो परिनालिका है उसको कितना डेप्थ तक समझना है, ठीक है। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि अगर ये सभी, ये सब जो है बेसिक है, ठीक है, मैं भी आपका, मेरा भी रिवीजन हो जा रहा है, ठीक है, तो इसलिए मैं सोचा कि कुछ रिवीजन हो जाएगा, कुछ पढ़ा भी लूँगा तो अच्छा लगेगा, ठीक है। तो आपको कुछ सीखने को मिल रहा है, तो अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, ठीक है। कमेंट्स बताइएगा कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है, क्योंकि अभी शुरुआती है तो आप सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हम देखेंगे परिनालिका, सॉरी परिनालिका, ठीक है, हिंदी बहुत डिफिकल्ट है। तो ये हो गया आपका परिनालिका, ठीक है। तो परिनालिका है क्या, ठीक है, तो सबसे पहले देखेंगे हम एक फिगर के माध्यम से परिनालिका को समझेंगे अच्छे से, उसके बाद डिफिनीशन आपको लिखवा दिया जाएगा, ठीक है। तो मान लेते हैं ये एक, ये एक प्रकार का क्या है, ये मान लिए हमने, ये एक प्रकार का विद्युत रोधीय पदार्थों की नली है, ठीक है, विद्युत रोधीय पदार्थों की नली है। ये क्या है, विद्युत रोधी पदार्थों की क्या है, विद्युत रोधीय पदार्थों की नली है, याद रखेंगे। ये क्या है, विद्युत रोधीय पदार्थों की नली है। तो आप कहेंगे कि विद्युत रोधीय पदार्थ है क्या, सही बात है भाई, विद्युत रोधीय पदार्थ है क्या, तो याद रखेंगे मतलब ऐसा पदार्थ जिसमें धारा प्रवाहित ना हो, विद्युत धारा प्रवाहित ना हो, उसमें करंट, करंट जो है वो फ्लो ना हो, ठीक है, तो उसी पदार्थ को हम क्या कहते हैं, विद्युत रोधीय पदार्थ कहते हैं। जैसे प्लास्टिक हो गया, ठीक है, तो उसमें धारा प्रवाहित नहीं होती है, तो प्लास्टिक मान लीजिए एक खोखला प्लास्टिक है, इसलिए कहा जा रहा है विद्युत रोधीय पदार्थों की नली। नली मतलब क्या है, ये बीच में खोखला है, ठीक है। अब मान लेते हैं इसमें हमने क्या किया, इसमें हमने इसमें हमने क्या किया, इसमें कॉपर का हमने क्या किया, चालक तार को लपेट दिया, ठीक है। ऐसे हमने क्या किया, कॉपर के चालक तार को लपेट दिया, ये कुंडली है और इसमें क्या हो गया, इसमें हम एक बैटरी लगा देते हैं, ऐसे जोड़ दिया, ठीक है। समझ में आ रहा है ये क्या है, ये आपका कॉपर का, कॉपर का क्या है, कॉपर का चालक तार है, ठीक है। याद रखेंगे ये ऐसे ऐसे क्या किया गया है, इसको विद्युत रोधी पदार्थों में लपटा गया है, इसको लपेट दिया गया है। ये क्या है, कॉपर का चालक तार है, ठीक है। इसने क्या किया है, ये क्या है, कुंजी है, ये क्या है, बैटरी है, ठीक है, बैटरी है, ठीक है। तो देखिए इसमें हमको बताया गया है, अगर जब जब वैज्ञानिकों ने क्या किया, विद्युत रोधी पदार्थों में कॉपर के चालक तारों को लपेट दिया गया और वैज्ञानिकों ने जब इसमें धारा प्रवाहित किया, ठीक है, जब इसमें वैज्ञानिकों ने धारा प्रवाहित किया तो देखा कि ये जो ये जो विद्युत रोधी पदार्थ है, जब इसमें धारा प्रवाहित किया गया कॉपर के चालक तार को लपेट कर और इस, जब इसमें धारा प्रवाहित किया गया तो ये जो छड़ है ना, ये जो क्या, ये क्या है, विद्युत रोधी पदार्थ है, ये एक प्रकार का चुंबक के भांति क्या कर रहा था, भांति व्यवहार कर रहा था, ठीक है, याद रखेंगे। जब जब हमने क्या किया, मान लीजिए सबसे पहले एक बार बता रहा हूँ, जब एक विद्युत रोधी पदार्थ लिया, मान लीजिए एक प्लास्टिक लिया, उसमें क्या किया, कॉपर के चालक तार को ऐसे लपेट दिया गया, ठीक है। जब लपेट दिया गया और उसमें जब कॉपर के चालक तार में हमने क्या किया, धारा प्रवाहित किया, तो वो क्या हो रहा था, ये टोटल जो है विद्युत रोधी पदार्थ है जिसमें धारा प्रवाहित, पहले धारा जो जिसमें प्रवाहित नहीं होता है, वो क्या हुआ, एक प्रकार के चुंबक के भांति व्यवहार करने लगा। किसका, चुंबक के भांति। और कौन से चुंबक, छड़ चुंबक के भांति व्यवहार करने लगा, याद रखेंगे, छड़ चुंबक कहिए या आप कह सकते हैं दंड चुंबक, ठीक है, छड़ चुंबक या दंड चुंबक दोनों बात एक ही रहता है, मतलब ऐसे बनाया जाता है इसका फिगर, ठीक है। ये एक छड़ चुंबक है या दंड चुंबक कह सकते हैं, ठीक है। तो इसके भांति क्या करने लगा, ये व्यवहार करने लगा, तो इसे हमने क्या कहा, परिनालिका कहा। मतलब ये परिनालिका एक प्रकार का यंत्र है जिसमें क्या होता है, जिसमें धार, जिसमें परिनालिका एक प्रकार का यंत्र है, ठीक है, याद रखेंगे। जब विद्युत रोधी पदार्थों की नली में कॉपर के चालक तार को लपेटा जाता है और धारा प्रवाहित करने पर करने पर ये क्या होता है, ये चुंबक के भांति व्यवहार करने लगता है, जिसे हम परिनालिका कहते हैं, ठीक है। तो ऐसे आपको लिखना है, ठीक है। एक बार और मैं बता दे रहा हूँ क्या कहना है आपको, शुरू में कहना है, इसको पहला नंबर दे दीजिए, ठीक है, यहीं से आपको याद करने का भी ट्रिक मिल गया। एक, दो नंबर में इसको कहना है, तीन नंबर में तीन नंबर में इसे कहना है और चौथे में इसको कह देना है, ठीक है। क्या कहा जा रहा है, जब किसी विद्युत रोधीय पदार्थ को, पदार्थों की नली के, जब विद्युत रोधीय पदार्थों की नली को, मतलब खोखला है इसलिए नली कहा जा रहा है, जब विद्युत रोधी पदार्थों की नली को, नली में, ठीक है, कॉपर के चालक तार को लपेटा जाता है तो यह चुंबक के भांति, मतलब छड़ चुंबक के भांति व्यवहार करने लगता है, जिसे हम परिनालिका कहते हैं, ठीक है। समझ में आ गया है ना, ठीक है। तो चलिए हम लिख देते हैं, और नहीं समझ में आ गया होगा तो हम ये इस फिगर को बना लीजिएगा, ठीक है। अब मैं आपको डिफिनीशन लिखवा रहा हूँ, वहाँ से आप याद कर सकते हैं, ठीक है। परंतु कोई याद करना है, इतने अच्छे से समझाया गया है ना, तो याद तो हो जाना चाहिए ना, हाँ कितना बार समझाए, ठीक है। तो ये हो गया, ठीक है। फिर भी अगर डाउट हो तो आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में, मैं कोशिश करूँगा आपको बताने के लिए दोबारा, ठीक है। परंतु यार विश्वास है कि आपको समझ में आ गया होगा, कितना बार बताया जाए, और इतना अच्छे से बताया जा रहा है कि वैज्ञानिकों ने सब प्रयोग किया, देखा, ठीक है। तो चलिए इसको लिख देते हैं, हम लिखेंगे यह, ठीक है। तो आप ये लिख दीजिएगा कि परिनालिका एक प्रकार का यंत्र है, ये तो आप लिख सकते हैं कि परिनालिका एक प्रकार का यंत्र है, ठीक है, जिसमें क्या कहते हैं, जिसमें जिसमें एक विद्युत रोधी पदार्थ में कॉपर का चालक तार लपेटा जाता है, तो कॉपर का चालक तार जब लपेटा जाता है और धारा प्रवाहित किया जाता है, और धारा प्रवाहित किया जाता है तो क्या होता है, तो उसमें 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 मतलब क्या, जो विद्युत रोधी पदार्थ था उसमें क्या होता है, वह वह ठीक है, वह लिखेंगे ना, विद्युत रोधी पदार्थ का हम लिख सकते हैं वह, तो वह चुंबक के भांति क्या कर रहा था, छड़ चुंबक लिखिए, छड़ चुंबक के भांति, ठीक है, छड़ चुंबक के भांति व्यवहार करता है, जिसे हम क्या कहते हैं, परिनालिका कहते हैं, ठीक है। तो जिसे हम क्या कहते हैं, परिनालिका कहते हैं। ये इधर का मात्रा हो गया है, ठीक है, इसको इधर से कर लीजिएगा, ठीक है, ये थोड़ा बहुत दिक्कत हो जाता है हिंदी लिखने में, ठीक है। तो ये परिनालिका कहते हैं, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे, परिनालिका एक प्रकार का यंत्र है जिसमें एक विद्युत रोधीय पदार्थों में कॉपर के चालक तार को लपेटा जाता है और लपेट कर जब धारा प्रवाहित किया जाता है तो वह छड़ चुंबक के भांति व्यवहार करने लगता है या व्यवहार करता है, जिसे हम क्या कहते हैं, परिनालिका कहते हैं, ठीक है। मतलब इसका मतलब तो ये पता चला, नोट्स में इसको लिख सकते हैं, लिखे लिख देंगे तो और अच्छा नंबर मार्क मिलेगा कि इसका मतलब तो ये हुआ कि जब हम धारा प्रवाहित करेंगे तो ये चुंबक के भांति व्यवहार करेगा और धारा को बंद कर देंगे तो चुंबक के भांति व्यवहार नहीं करेगा। इसका मतलब हम कह सकते हैं कि जो परिनालिका है, जो परिनालिका है, परिनालिका एक प्रकार का क्या है, विद्युत चुंबक है, ठीक है, एक प्रकार का क्या है, विद्युत चुंबक है। इसका मतलब तो यही पता चला ना कि परिनालिका क्या है, एक प्रकार का विद्युत चुंबक है। विद्युत चुंबक का मतलब क्या कि ऐसा पदार्थ जिसमें धारा प्रवाहित करेंगे तो वो क्या होगा, चुंबक के भांति व्यवहार करेगा, और जैसे ही धारा हमने ऑफ कर दिया, मतलब धारा प्रवाह को बंद कर दिया, तो क्या करेगा, सिंपल सी जो जो पदार्थ था वैसे ही पदार्थ हो जाएगा, ठीक है, उसी हम विद्युत चुंबक कहते हैं, ठीक है। तो परिनालिका एक प्रकार का ऐसा, परिनालिका एक प्रकार का विद्युत रोधी, विद्युत क्या है, विद्युत चुंबक है, क्योंकि हमने देख रहे हैं जैसे धारा प्रवाहित करें ये चुंबक के छड़ चुंबक के भांति व्यवहार कर रहा है, और नहीं करेंगे तो नहीं करेगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि परिनालिका एक प्रकार का क्या है, विद्युत चुंबक है, ठीक है। तो उम्मीद है दोस्तों आज के लिए इतना ही, उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, ठीक है। तो मैं इतना ही कहूँगा कि आपको अच्छे से समझ में आया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि हाँ समझ में आया है, और नहीं समझ में आया होगा ना तो कहीं भी आपको डाउट होगा तो ज़रूर बताइएगा कि हाँ हमको यहाँ पे डाउट है, आप इसको बता दीजिए, तो मैं कोशिश करूँगा आपको बताने के लिए, ठीक है। दूसरी बात यह है कि जो वो हाँ, अगर आप सही में class 10th के अगर स्टूडेंट है, अगर आपको सभी डिफिनीशन के लिए मैं सोचता हूँ कि कभी भी कोचिंग हो या स्कूल हो, कहीं भी आपको लिखवा दिया जाता है और ऐसे थोड़ा लड़कों को समझ में नहीं आता है, स्टूडेंट कोई भी हो, तो ऐसे रट्टा मार के याद मत कीजिए। मैं तो यही कहूँगा आपको समझाया जा रहा है, ठीक है, फिगर के माध्यम से हो सके या सूत्र के माध्यम से हो सके, जैसे हो सके वैसे आपको समझा कर उसके बाद आपको, आपको वहीं से आपको डिफिनीशन क्लियर हो जाए, मैं ऐसा चाहता हूँ। इसीलिए मैं आपको पहले समझाता हूँ, उसके बाद डिफिनेशन को लिखवाता हूँ। और लिखवाता क्यों हूँ, ठीक है, आपको तो मैं, मुझे विश्वास है कि जैसे मैं आपको समझाता हूँ उस तरह ही आपको डिफिनेशन याद हो जाता होगा, ठीक है। परंतु आप बताइएगा इस बात को भी कि हाँ याद हो जाता है पहले ही कि नहीं, पहले नहीं याद होता है, आपको लिखवाना पड़ता है तो मैं याद करता हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे भी अपने अंदर जो कमी है उसको पता चलेगा तो थोड़ा बहुत मैं भी उसे सुधारूंगा या जो भी अच्छा हो तो अच्छा लगेगा, ठीक है। तो।
आ, रिक्वेस्ट है आपसे कि कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, और हो सके ना तो अपने स्टूडेंट के पास से आप जो स्टूडेंट सॉरी आपके जो मित्र हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, उनके पास शेयर कर दीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इससे हमारा भी फ़ायदा होगा, ठीक है, आपका तो फ़ायदा ही फ़ायदा होगा क्या कि आप अच्छे कार्य करेंगे तो आपके साथ भी अच्छा होगा, ठीक है। तो ये तो हो गया, ठीक है, परंतु हमारा भी थोड़ा बहुत हेल्प हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि पढ़ा तो इसलिए रहा हूँ कि लड़के अच्छे से अच्छे स्टूडेंटों के पास जाए और वो अच्छे से पढ़ें और अपना नोट्स बनाएं और सभी बढ़े आगे आएँ और हम भी बढ़ें, ठीक है, तो इसीलिए, ठीक है। तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप जाकर प्लेलिस्ट के अनुसार सभी वीडियो को पढ़ सकते हैं, ठीक है। और सपोर्ट करने के लिए एक लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। हाँ, अगले वीडियो में हम मिलेंगे तो उसमें हम पढ़ाएंगे dayanomo क्या होता है। तो dayanomo का लिंक ना कल मैं अपलोड करूँगा वीडियो, तो कल मैं डाल दूँगा। तो इसमें डिस्क्रिप्शन में जब भी आप वीडियो को देखें तो डिस्क्रिप्शन लिंक में, डिस्क्रिप्शन में जाएं, ठीक है, वहाँ पर आपको dayanomo करके और एक लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से आप dayanomo जो अगला चैप्टर है, ठीक है, part 4 करके दे दिया जाएगा, विद्युत चुंबकीय प्रेरण का ये तीसरा है, हम लिख देंगे part 4, ठीक है। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, वहाँ से जाकर आप देख सकते हैं। अगर आपको शुरू से पढ़ना है तो सबसे नीचे, सबसे नीचे जाएंगे तो वहाँ पर डिस्क्रिप्शन में सबसे नीचे प्ले लिस्ट लिखा होगा, ठीक है, और वहाँ से आप जाकर एक एक करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत ज़्यादा समझा दिए, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।